कर दिया और उसके साथ इंडियन लोगों ने भी अच्छा मोई चालो किया कि बॉयकॉट चाइना तो इस बज़े से क्या होड़ा है कि जो चाइना के फोन से वह खड़ीद ना बंद कर रहे है या फिर चाइना का फोन हो तोड़ है तो पहले बाद चाइना का फोन है को जैसे का पाता होगा कि अगर मीटरेंज फोन खरीदने जाओ तो आपका पास चार बाच ओप्सन रहते हैं तो जैसे की ओप हो गया वीवो हो गया रेडमी हो गया रियल्मी हो गया लेकिन अभी तो आप यह सब नहीं खरो देगा खरेदना में ने चाहिए हमारे लिए देश अगया फोन बाद में तो अभी आप सोच रहा होंगे तो फोन कौन सा खरीदना चाहिए मिड रेंज के लिए कोई प्रब्लम नहीं में हो ना आप लोगों के लिए मैं लेकर आचुका आपको यह से तीन चार ब्रैंड जो कि आपको मीड रेंज बहुत ही एच्छा फोन लेकिन उनसे कुछ कम भी नहीं है और उनसे प्राइजिंग में थोड़ सा कम ही होगा मैं आपको गारंटी देता हूँ और तो भाई पहले इंट्रो देख लो फिर फोन की बात करते है तो भाई जो सबसे पहला रेंड आते हुआ इंफिनिस का ब्रैंड आता है मैं आपको प आपको लेना चाहिए इंफिनिस का इस फाइब प्रो बहुत ही अच्छा फोन है और अगर इसकी स्पेसिफिकसं की बात करें तो आपको मिल जाता है 4GB 64GB के साथ उसके साथ साथ तो आपको मिलता है डूल 4G साफोड उसके साथ साथ सब्सक्राइब डेडिकर्ट स्लिम सॉट मिल जाता है उसके साथ साथ अबको अगर प्रोसेशर की बात करें तो ही लियो 805 अबको प्रोसेसर मिलता है बहुत ही अच्छा है और साथ सब्सक्राइब बात करें तो चाला जाड़े मैश के बैटरी है इसकी और अगर आफ ऐसके दो आपको pop-up selfie camera मिलता है उसके साथ सब कितना चाप processor भी मिलता है तो ज़रूर मैं आपको recommend करूंगा कि आपका budget थोड़ा सका है तो आप ज़रूर ये phone ले सकते आपको pop-up selfie camera मिल रहा है अच्छा processor मिल रहा है और क्या चाहिए भाई तो अगर आप चाहिए तो इंफिनिक का ये phone खरीच सकते हो इसका अगर प्राइस की बात कर तो इसका प्राइस बहुत ही जाता काम है तो इसका प्राइस है 11,499 रूपीज मतलब 12,000 रूपे से भी कम रूपीज में आपको इतना अच्छा प्राइस के साथ आपको पॉप अप सेल्फी क्यामरा भी मिल जाते है और क्या ही चाहिए तो चलते है हमारे दूसरे ब्रैंड की तरफ में दूसरा ब्रैंड है उसका नाम है आसूज बहुत ही फेमज ब्रैंड आसूज और इसमें बहुत यह चिछे गेमिंग फोन भी आते सबसे बहुत है अगर बात करें तो आपको 6.3 इंच का FHD डिस्प्ले मिल जाता है जो की बहुत ही अच्छा दिस्प्ले माना जाता है और अगर इसके बात करें बैटरी के तो आपको नेंटरी मते जो की दो दिन का बैक अब दे आरहाम से और आपको डूट रॉल कैमेरा मिलता है 12प्लेस 5-megapikskल कर अगर फ्रेंट केमरा की बात करें तो आपको Zenfone Max Pro M2, मैं आपको रेकॉमेंट करोंगा कि आप यह जरूर ट्राइ करना अगर इसके प्राइस की बात करते है तर्टी थाउजन नाइन हंडिटी नाइटी रुपिस मतलब तेराज और नोसो निनाइन मतलब 14 रुपर में आपको इतना ज्यादा मिलता है और यह Chinese phone नहीं सबसे बड़ा बात है और क्या है चाहिए तो भाई मैं आपको जरूर रेकॉमेंट करूंगा कि आपको अगर ऐसा कुछ बजेट है तो आप जरूर खरेच सकते इस फोन को और तीसरे जो ब्रैंड होने बहुत ही फेमस ब्रैंड होने तो क्या होगा वीडियो मे इसमें 2-3 करके फोन आ जाता है इसका और पता भी नहीं चलता है कौन सा पोन अच्छा है कौन सा बन बुड़ा है इसमें यह अच्छा है लेकिन आपका भाई है ना आपका भाई भी जिन्दाए आपके लिए बेस्ट फोन चूज करकर लायों में आप खरी सकते हो सैमसंग क सैमसंग गैलेक्सी का म 30 आ होति अच्छा यह फोन और बात करें इसकी स्पेसिफिक एक सेंस कि तो भाई सैमसंग की जितनी ताडिप पर उतना कम है तो भाई इसका सबसे पहले कैमेरा की बात कर ले तो भाई सबसे पहले जो आपको कैमेरा मिलता हुए 64 मेगापिक्सल का प् जैसे कि आप देख सकते हैं इसके color effect बहुत ही अच्छा होता है आप थोड़ा सा पिक्चर enjoy कर लो फिर में बात कर और भाई लोग अगर दूसरे कैमेरे के बात कर तो 8 megapixel का अल्टरावाइड लेंस मेल जाता है उसके साथ 5 megapixel का Macro lens और 5 megapixel के live focus अपको देखने को मिल जाता है और अगर इसके बात करें आपको night mode का aperture f1.8 मिल जाता है जो की बहुत ही अच्छा है उसके साहता दब 4K वीडियो रेकॉर्ड कर सकते हो इस phone के through और उसके साहता है अगर व्लॉग आद हो तो आपको hyperlapse का option में मिल जाता है और अ अगर बात करें तो 8.9 mm का आपको slim body मिल जाता है और इसके बात करें बैटरी को दो 6000 एमेज का battery मिलता है जो कि आपको type C के charger के super fast charger के साथ मिलता है जो कि बहुत ही अच्छा है इसके बात करें तो आपको exynos का 9 611 का processor मिलता है जो कि 6GB and 120 GB के साथ आता है जो कि आपका gaming experience के ल पहले लोग दो कलर में अवैले आवले ऊसेंबूर सप्लेश में कोई भी एक लेख सेखते हो अगर प्राइस की बात करते हो पह सकाथ 17,000 रुपीज तो बहुत ही अच्छा प्राइस रेंज है आप आप आडाम से ये फोन ले सकते हो और बहुत ही अच्छा से इसको उसकर सक अगर मैं आपको बिल्कुल भी रेकॉमन नहीं करूंगा कि नोक्या का फोन खड़ी दो क्यों मैंने कुछ रिसेच्च किया तो भाई बहुत ही ज्यादा मेंगे फोन आ रहे हैं और उसमें कुछ अच्छा उतना स्पेसिवरेशन आपको नहीं मिल रहा इस नोक्या से अच्छा सब्सक्राइब अगर इंटर पॉन खरी सकते हैं उससे ज्यादा होगा था असुस खरी सकतो या फिर आपको श्मस्क और इंटर का फोन जो कि आप खरी सकता नौन चानीज ब्रेंड मैं आपको रेकामेंड करूंगा कि आप सैमसंगा फोन खरीद लो आप इसका डिस्पली के आप से रिक्वेस्ट करता है कि भाई कोई भी चाइनीज फोन मत करीदो अगर खरीद लिया तो उसको मत तोरने का कोई फाइदा नहीं आपको तो तब तक के लिए आपका वाय सिद्धान्त साइंग और झाल